हेलो एवरीवन तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ potato biscuit की रेसिपी। एकदम अलग तरीके से और अलग डिज़ाइन की और अलग फ्लेवर की। बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी ये potato biscuit बनकर रेडी होते हैं। potato biscuit की मैंने बहुत बार आपको रेसिपी दी हुई, लेकिन आज हम अलग डिज़ाइन के potato biscuit बनाकर रेडी करेंगे। तो उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आएँगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर से इस रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले हम 250 ग्राम बॉयल पोटैटो लेंगे और इसे छील लेंगे। छीलने के बाद में एक कद्दूकस लेंगे जो एकदम बारीक वाला होता है ना, और उससे इस पोटैटो को जो है तो कद्दूकस कर लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहे। आप ऐसे मैशर से भी मैश कर सकते हो, लेकिन उसमें थोड़े बहुत लम्स रह जाते हैं तो इसलिए हम कद्दूकस से करेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहे। तो हमने 250 ग्राम में मीडियम साइज़ के दो पोटैटो ही हुए हैं। अब अच्छी तरीके से हमने जो है तो इसे कद्दूकस कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे 50 ग्राम कॉर्नफ्लावर, लगभग एक छोटी कटोरी। 50 ग्राम मैदा डालेंगे। इसे भी हम कटोरी से या कोई कप से मेजर कर लें। वन टीस्पून साबित ब्लैक पेपर लेंगे और उसे छन्नी बत्ते में दरदरा कूट लेंगे। वन टीस्पून जो है तो अजवाइन लेंगे। टू टेबल स्पून जो है तो वेजिटेबल ऑयल लेंगे। अभी अभी ना सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब यहाँ पर एक ज़रूरी पॉइंट, अगर आलू में मॉइस्चर ज़्यादा हो तो फिर हमें जो है तो वाटर डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी इसमें। अगर आलू में मॉइस्चर कम हो तो फिर इसमें वन टेबल स्पून जितना वाटर हम डालेंगे। जितने हमारे आलू है उस हिसाब से ही हमने ये सारे मेजरमेंट का इस्तेमाल किया है। अच्छी तरीके से सबसे पहले हम मिक्स करेंगे। अगर वाटर डालने की ज़रूरत हो तो वन से टू टेबल स्पून वाटर डालें और अगर वाटर डालने की ज़रूरत ना हो तो ऐसे ही जो है तो आटा जो है तो नीट कर ले। तो हमें वाटर डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ी। जो है तो आलू के मॉइस्चर में भी अच्छी तरीके से जो आटा नीट हो चुका था। तो देखिएगा इस हमारा जो डो है एकदम अच्छी तरीके से चिकना डो लगकर रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर एक और पॉइंट कि आप इसे, इस डो को जो है तो नीट करने के बाद में रेस्ट के लिए बिल्कुल भी नहीं रखना है। अगर हम रेस्ट के लिए रखेंगे ना तो वहीं पर यह एकदम पतला जो है तो डो लिक्विड ही बन जाएगा। अब डो बनाने के बाद डायरेक्ट हमें जो है तो इसके पेड़े बनाकर रेडी कर लेने हैं। यहाँ पर पेड़े बनाकर रेडी कर लेंगे और फिर चकले पे हम एक पेड़ा रखेंगे, उस पर आटा डस्ट करेंगे और पतली रोटी बनाकर रेडी करेंगे। जैसे नॉर्मल रोटी बनाते हैं ना, उससे इसे हमें पतली बनाना है। तो इस तरह से जो है तो हम छः से सात रोटियाँ बनाकर रेडी कर लेंगे। यहाँ पर हमने छः से सात पतली पतली रोटियाँ बना करके रेडी कर लिए। अब एक रोटी को हम चकले पर रखेंगे और फिर हमारा नॉर्मल जो ऑयल होता है वो लेंगे और एक ब्रश से जो है तो रोटी पर ऑयलिंग कर लेंगे। तो ज़्यादा नहीं करना, हल्के हाथों से हमें ऑयलिंग करना है और इसके ऊपर जो है तो फिर हम क्या करेंगे, आटा डस्ट करेंगे।
आटा डस्ट करने के बाद में फिर से एक रोटी इसके ऊपर हम रखेंगे, फिर से ऑयल लगाएँगे। तो जितनी हमें ज़्यादा परतों वाला ये बिस्किट चाहिए ना तो उतनी ज़्यादा हमें रोटियाँ बनाकर रेडी करना है। बस एक के ऊपर एक रोटी रखना है हमें, ऑयल लगाना है, आटा डस्ट करना है और फिर फिर से रोटी रखना है। लेकिन एक बात का ज़रूर ख्याल दीजिए कि आटा हमें ज़रूर से डस्ट करना है, क्योंकि आलू की वजह से इसमें इतना जल्दी मॉइस्चर ही आ जाता है और इतनी जल्दी ये पतली हो जाती है कि फिर हमारा जो बिस्किट है तो लेयर ही नहीं बनेगा। तो बस ये आखिरी जो रोटी है उस पर भी हमें इस तरीके से ऑयल लगाना है और फिर हम इसे आटा डस्ट करेंगे और फिर इसका एक रोल बना लेंगे। तो ज़रा सा एहतियात से रोल बनाएं क्योंकि आलू डालने की वजह से बहुत ही जल्दी ये लिक्विड डो हो जाता है और आलू नहीं डालेंगे तो बिस्किट का जो है तो फ्लेवर एग्जैक्ट नहीं आएगा। तो बस इस तरीके से थोड़ा सा एहतियात से रोल बनाना, थोड़ा सा टूटा भी तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस इस तरीके से हमें रोल बनाकर रेडी कर लेना है और अच्छा शेप दे देना है। आप जितने ज़्यादा आपको लेरी चाहिए, जितने ज़्यादा पतले चाहिए, आप उस हिसाब से जो है तो ये बिस्किट के जो छोटे छोटे बॉल्स है तो कट कर सकते हैं। तो देखिएगा इस, इस तरीके के हम बॉल्स कटेंगे, एकदम छोटे छोटे बिस्किट बनाकर रेडी करेंगे, बहुत बड़े बड़े नहीं बनेंगे। पर यकीन मानिए ये जो बिस्किट है ना तो टेस्ट वही आलू का बिस्किट का आएगा, लेकिन नई डिज़ाइन के तो टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा, देखने में बहुत ही ज़्यादा ये बिस्किट सुंदर लगेंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से हमने सारे पेड़े कट करके रख दिए हैं। जैसे पर हमें पेड़े कट करना है वैसे ही हमें बिस्किट बना लेना है। तो चकले पर एक पेड़ा रखेंगे और हाथों से धीरे धीरे फैला लेंगे, क्योंकि ये जो डो है तो बहुत जल्दी लिक्विड हो जाता है और हाथों से ही फैल जाता है बहुत ही आसानी से। अगर हम बेलन लगाएंगे ना तो ये चकले को जो है तो चिपक जाएगा, निकलेगा नहीं। बस इस तरह से हमें धीरे धीरे प्रेस करते हुए इस बिस्किट को बना लेना है, ताकि इसकी लेयर भी बहुत ही अच्छी खुलती है। अगर हम बेलन से करेंगे तो इसकी लेयर भी इतनी अच्छी नहीं आएंगी। तो सारे हमने बिस्किट बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब इसे साइड में रखेंगे, गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, ऑयल इतना डालेंगे कि बिस्किट अच्छी तरीके से डीप हो जाए। यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट टिप्स, स्लो फ्लेम पर हमें जो है तो इसे कुक करना है। पहले जो है तो हमने ठंडे ऑयल में इसे डाला, जब तक कि ये बिस्किट अपने आप फ्राई होकर ऊपर ना आए तब तक कि हमें इसे पलटना नहीं है। जब ये फ्राई करके ऊपर आ जाए ना फिर हम इसे झारे से पलट देंगे, क्योंकि इतने सॉफ्ट होते हैं कि ये पलटने के लिए जाएंगे ना तो वहीं पर टूट जाएंगे। और फिर जब ये ऊपर आ जाए फ्राई होने के बाद तो हम गैस का फ्लेम फुल कर लेंगे और इसे कलर लाने के लिए तो अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो लगभग दस मिनट लगेंगे हमें फ्राई होने के लिए। तो इस बातों को ज़रूर ख्याल में दीजिए, तो एकदम परफेक्ट आपके भी इस तरीके के एकदम लेयरी बिस्किट बनकर रेडी होंगे। तो तो I hope guys आपको ये ज़बरदस्त हज़ार परतों वाले बिस्किट की रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर अमेजिंग से वीडियो की जो है तो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो वॉच करने के लिए शुक्रिया गाइस। तो चलिए फिर हम अपने नेक्स्ट रेसिपी मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, take care and अल्लाह हाफिज़।